Hello and welcome to commerce Adda 247 और आज हम शुरू करने वाले हैं एक बहुत ही प्यारी सीरीज जिसके अंदर हम आप बात करने वाले हैं बहुत सारी ऐसी चीज़ों की जो आपको अमीर बना सकती है। सच्ची में आपको बहुत अमीर बना सकती है। आप लोग चाहते हैं कि आपका जो करियर है वो एकदम हाई स्काई एकदम चला जाए, बहुत अच्छे से आप कमाई कर पाएँ, आपके पास बहुत सारा पैसा हो। तो कैसे वो हो सकता है? तो आपके दिमाग में एक चीज़ ज़रूर आई होगी कि हम कभी ना कभी स्टॉक में इन्वेस्ट करेंगे, stock market में हम इन्वेस्ट करने वाले हैं। तो आज उसी के बारे में बात करते हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज़ मैं बात करना चाहता हूँ परसेप्शन की, कि किस तरह की सोच होती है लोगों के अंदर stock market को लेकर के। तो ज़्यादातर लोग सोचते हैं कि भाई stock market में तो बस ये होगा, पैसा ही पैसा होगा, पैसा ही पैसा होगा, ऐसी हालत हो जाती है। लेकिन दूसरी तरफ कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो बुरे हाल हो जाते हैं, बुरे हाल हो जाते हैं, उनका पूरा पैसा डूब जाता है। कई लोग आपको बोलते हैं कि प्लीज अपना पैसा stock market में तो बिल्कुल भी मत लगाना, नहीं तो भाई बर्बाद हो जाओगे। लेकिन इन दोनों ही बातों को हम देखेंगे, मद्देनजर रखते हुए पूरी बातें समझाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की आ, कक्षा को कह सकते हैं, कक्षा ही एक तरह से जिसमें हम सीखेंगे कि stock market का एक्चुअल में फंडा है क्या, कैसे बनते हैं बिग बुल। ठीक है, तो ये शुरुआत है। I don't think कि मैं आपको इसमें पूरी एक एक चीज बताऊंगा, लेकिन आपको यहां से ही शुरू करना होगा। आपके मन में बहुत सारे ऐसे सवाल होंगे जहां पर आपने सोचा होगा stock market होती क्या है, क्या stock market जुआ है, क्या मुझे इन्वेस्ट करना चाहिए stock market में, stock market सेफ है या नहीं है, और क्या ब्लूप्रिंट है, कैसे मैं शुरुआत करूं, क्या रास्ता है stock market तक जाने का, stock market में सक्सेसफुल होने का। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हैं जिनके बारे में हम बात जरूर करेंगे। लेकिन ये एक ऐसी चीज तो नहीं है जो छोटी सी है, एकदम से पढ़ा और समझ में आ गया, एकदम से देखा और समझ में आ गया, ऐसा नहीं होता। तो आज मैं आपको कुछ ऐसे फंडे बताने वाला हूं, दो ऐसी बातें बताने वाला हूं जिससे आपको पता चलेगा कि stock market क्या चीज है और किस तरीके से हम इसको करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं वो दो चीजें क्या हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो सबसे पहली बात आती है हमारी, सबसे पहली बात करते हैं हम फंडामेंटल एनालिसिस के बारे में कि आपको stock market के अंदर एक एनालिसिस है जिसको हम बोलते हैं फंडामेंटल एनालिसिस, वो पता होना चाहिए किस तरीके से करते हैं। क्या होता है सर फंडामेंटल एनालिसिस? रुको जरा, सब्र करो, देखेंगे। लेकिन दूसरी चीज को तो देख लो क्या है। दूसरी चीज है आपकी टेक्निकल एनालिसिस। सर ये भी एनालिसिस है? जी बेटा, दो बातें तो आपको पता होनी ही चाहिए एटलीस्ट, एक है फंडामेंटल एनालिसिस और दूसरा है टेक्निकल एनालिसिस। और इन दोनों को समझने के बाद आप एज अ बिगनर अच्छा स्टार्ट ले पाएंगे stock market के अंदर। चलिए तो सबसे पहले देखते हैं फंडामेंटल एनालिसिस क्या होता है। Fundamental analysis is a valuation tool. Fundamental analysis क्या है बेटा? वैल्यूएशन टूल है जिससे आप वैल्यू कर पाते हैं। ये टूल कौन यूज करता है? Used by the stock analyst. जो स्टॉक यानी शेयर्स वगैरह खरीदते हैं उसके बारे में मैं आपको बता रहा हूं, जो शेयर खरीदते हैं।
वो यूज करते हैं। सर शेयर क्या होता है? बेटा शेयर का मतलब होता है कि आप किसी कंपनी के ओनरशिप का छोटा सा हिस्सा ले रहे हैं पैसे दे करके, दैट मींस वो कैपिटल है, कैपिटल का एक छोटा सा हिस्सा जिसको हम शेयर कैपिटल बोलते हैं, वो आप ले रहे हैं। तो स्टॉक एनालिस्ट क्या करते हैं? फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं to determine whether a stock is over valued और अंडर वैल्यूड, कि कोई stock market के अंदर ओवर वैल्यूड है या अंडर वैल्यूड है। ठीक है सर, अच्छे से कैसे सम-, समझेंगे इस चीज को? बेटा इसके लिए पूरे पूरे वीडियोस आएंगी आगे चल करके, एकदम से इतनी छोटी चीज नहीं है कि हम बहुत आसानी से एक बार पढ़ें और हमें समझ में आ जाए। तो इसके डिटेल में वीडियोस आपको मिलने वाले हैं commerce Adda 247 पे। Commerce Adda 247 पे आइए और सब्सक्राइब कीजिए और बहुत सारी ऐसी चीजें पाइए। तो आगे क्या है? आगे है टेक्निकल एनालिसिस। क्या है technical analysis? Technical analysis is a trading discipline. Trading discipline, trading मतलब खरीदना बेचना, कि कब किसी शेयर को खरीदते हैं और बेचते हैं, उसका एक डिसिप्लिन बनाना होगा। ऐसा नहीं अरे भगवान पैसा बढ़ गया इस शेयर का तो इसका तो वैल्यू बढ़ गई, फटाफट बेचो नहीं तो लॉस हो जाएगा, इसकी वैल्यू कम हो जाएगी, ऐसा नहीं होता। और ऐसा भी नहीं करना हाय तौबा मचा दी, हे भगवान मैंने तो सौ रुपए का शेयर खरीदा अभी दो रुपए का है, बर्बाद हो गया, लुट गया मैं। कभी भी ओवर एक्साइटेड नहीं होना, कभी भी बिल्कुल इमोशनल होकर वीक होकर के कोई डिसीजन नहीं लेना। stock market में हमें यही सिखाया जाता है। stock market हमें पेशेंस सिखाती है अगर आप सीखने वाले हैं तो। तो technical analysis is a trading discipline employed to evaluate investment, ताकि हम इन्वेस्टमेंट करें या ना करें इस बात को इवेल्युएट कर सकें। कैसे करेंगे? By identifying trading opportunities in price trends and pattern seen on charts. तो आपको देखना पड़ेगा कि मार्केट के अंदर क्या ट्रेंड चल रहा है प्राइस का, किस तरह से किस प्राइ-, किस इंडस्ट्री के शेयर की वैल्यू बढ़ती है, कब घटती है, क्यों घटती है, बढ़ती है, सारे चार्ट्स वगैरह आपको देखने पड़ेंगे। सर चार्ट क्या होता है? बेटा देखो चार्ट ये होता है। इस तरह के आपको चार्ट अगर आप देखेंगे, आप जा सकते हैं एनएसई नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की वेबसाइट पे जा सकते हैं और बहुत सारे वहां पे शेयर्स आ जाएंगे। एक भी सर्च करके उस पर क्लिक करके इस तरह के चार्ट्स आप देख सकते हैं जहां पर आपको बताया जाता है कि किस तरह से ट्रेंड है, किस तरह से चीजें बदलती हैं एक शेयर की। ठीक है, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। और अभी चीजें अच्छे से समझ में नहीं आएंगी, ये आपके लिए पहली वीडियो है stock market का सिंपल सा फंडा बता रहे हैं कि एक्चुअल में क्या होता है। दो ही चीजें होती हैं, टेक्निकल एनालिसिस और फंडामेंटल एनालिसिस। इसके आगे की चीजें वो एडवांस लेवल पे है, लेकिन अभी फिलहाल आपको यही इसी चीज पे ध्यान देना है। आई होप आपको यहाँ तक सारी चीजें समझ में आई होंगी। एंड मैं उम्मीद करता हूं कि जब भी हम आगे फंडामेंटल एनालिसिस और टेक्निकल एनालिसिस के लिए वीडियोस लेकर आएंगे तो आप जरूर हमारे साथ होंगे और देखेंगे, समझेंगे किस तरह से स्टॉक में इन्वेस्ट कर सकते हैं, stock market में इन्वेस्ट कर सकते हैं और किस तरह से अपनी एक पैसिव इनकम को क्रिएट कर सकते हैं। पैसिव इनकम क्या होता है सर?
बेटा बहुत कुछ सीखना है। पैसिव इनकम मतलब जो आपके मेन काम है उससे हटकर एक ऐसी इनकम जिसमें आपका इन्वॉल्वमेंट नहीं है। इन सब चीज़ों के ऊपर भी वीडियोस आएंगी, सिर्फ स्टॉक एक्सचेंज stock market के ऊपर नहीं, ऐसी चीज़ें जिसमें आप पैसिव इनकम क्रिएट कर सकते हैं अदर देन stock market, वो भी वीडियोस आने वाली है। जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अच्छी लगी है, वैल्यू एडिशन लगा हो तो आप लाइक कीजिए, मोटिवेशन मुझे भी मिलता है, हमारी टीम को मिलता है, और ऐसे ही हम कंटेंट लेकर आएंगे आपके लिए। बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Keep growing.